हेलो गाईज, स्टेफन काफे अच्छे से रह रहा है, आज ये हमारे साथ रहेगा और आपको कुछ गजब के लाइफ एक्स दिखाएगा आपको नट्स पसंद है, पर जब आप इन्हें तोड़ते हैं तो ये हर तरफ बिखर जाते हैं ऐसे में अपनी मम्मी की गार्लिक प्रेस का इस्तिमाल करिए, इसमें नट डाल कर थोड़ा सा दबाईए और अब आप बागी बची खोल को आराम से निकाल सकते हैं, इसे अपने चुहे के साथ शेर करना मत भूलिएगा शायद आप सभी टेप का किनारा ढूंते वक्त परिशान होते होंगे अगली बार जब आप उसे ढूंड ले तो वापस मत चिपकाईए बस उसके किनारे को थोड़ा सा मोड दीजे इस तरह से दुबारा इसे ढूंडने में आपको अपना वक्त बरबाद नहीं करना पड़ेगा ये बहुत ही आसान है अक्सर आपको कोई चीज मापने की ज़रुत होती है पर उस वक्त आपके पास स्केल नहीं होती दर्जी वाला इंच टेप लीजे और इसे थर्मल ग्लू की मदद से अपने डेस्क के सामने की और चिपका दीजे अब आपके पास हमेशा स्केल रहेगी बस अपनी चीज को इस पर रखी और निशान लगा लीजे इससे अपनी कानी उंगली और अंगोठी की बीच की दूरी माप कर फिर उसे याद कर लेना भी काफी आसान है इस तरह से आप कभी भी किसी भी चीज की लगभग सही माप कर सकते हैं घर पर महमान आये हैं पर आपके पास वाइन की बोतल खोलने के लिए कुछ भी नहीं है अब हम आपको एक बहुत ही अलग तरीका दिखाने माले हैं दो बड़ी सिरिंज लेकर कॉक में डालिए जिससे सुईट दूसरी तरफ से बाहर निकलाए दोनों सिरिंज को अपने हाथ से बराबर करके इसकी पिस्टन को जितनी ताकत से हो सके दबाईए ताकि इसमें जादा से जादा हवा चली जाए और जब बोदल के अंदर पूरी तरह से हवा दब जाए तब धेरे से सिरिंज को उपर उठाईए हवा का दबाव कॉर को अंदर से बाहर की तरफ धके लेगा और महमान ये देखकर हैरान रह जाएंगे आपको पानी चाहिए पर आप नहीं चाहिए कि आपका मोटर चले जितना कम प्रेशर हो सके पानी की पतली धार को सेट करने की कोशिश करिए लोग कहते हैं कि मोटर्स में गरीबी रेखा वाला मोट होता है और ये इतने कम प्रेशर पर नहीं गुमते हैं आप इसका इस्तिमाल पैसो की तंगी होने पर कर सकते हैं। आपके घर में चूहे हैं और आपको नई पता उन्हें कैसे पकड़ें। इसके लिए आपको एक बाल्टी, एक चोटी बोतल और एक तार के टुकुड़ी की जुरत पड़ेगी। बोतल की सबसे नीचे और धकन पर छीट करने के लिए ड्रिल का इस्तिमाल करिए। अब इसमें से तार डालिए। और इसको बाल्टी पर जैसा वीडियो में दिखाया गया है इस तरह से लगा दीजिए। अब थोड़ी से स्नैक्स लेकर टेप की मदद से इन्हें बोतल पर इधर उधर चिपका दीजिए। अब आपको एक तरह का बोड लगाना है जिस पर से होते हुई चूहा अपनी ट्रीट के लिए आएगा और हमारे ट्रिकी ट्रैप में फज आएगा। अगर वीडियो पसंद आई तो चूहे को जंगलों में छोड़ दीजेगा।